मेन चीज़ है कि आप वैकेंसी है ना जो, वो वैकेंसी कंटिन्यूस बेस पे आनी चाहिए। अगर वो वैकेंसी रुकती है तो वहाँ पे एक जो एस्पायरेंट्स होते हैं उनका मो, मोरल डाउन हो जाता है और वो पढ़ाई लिखाई से संबंधित वो सब चीज़ें भटक जाते हैं युवा। जब चुनाव जितना जितना पास आता जाता है, पॉलिटिकल पार्टियां एक एक दूसरे लुभावने वो देते हैं, एक तरीके से लॉलीपॉप पकड़ाते हैं कि आपको ये मिलेगा, आपको वो मिलेगा।
ये इंजीनियरों के मामले में तो फेल सरकार है योगी सरकार।
हाँ।
इससे अच्छी तो अखिलेश सरकार थी।
नहीं, ये आप चीज़ बता रहे हैं, ये सब चीज़ ठीक हो सकती है, लेकिन आप एक उस व्यक्ति से पूछिए जो अनएम्प्लॉयड है और जो उसके लिए प्रिपेयर कर रहा है, वो जो पैसा खर्च कर रहा है वो, और जो पढ़, आप समझिए बात को।
कुल मिला के इनके कहने का मतलब है ना, जिसका पेट भरा होता है ना वो भूख की कीमत नहीं जानता
ए, एक मिनट, धीरे धीरे रास्ता बन जाता है और सर्विस भी मिल जाती है, रोजगार भी मिल जाता है, तो थोड़ा धैर्य धारण करना चाहिए इनको।
सात साल से करीब पाँच या छः साल से धैर्य धारण किए हुए हैं।
नहीं इनसे तो अच्छी इन।
है, क्या करे
कंपटीशन है, योग्यता बढ़ाएं अपनी, कंपटीटिवनेस बढ़ाना पड़ेगा।
तो भाई, जब परीक्षा ही, जब वैकेंसी नहीं निकलेगी तो योग्यता लेके क्या करेगा। नमस्कार, मैं RupeshMishra चुनावी यात्रा लेकर आ पहुंचा हूं प्रयागराज और आप देख सकते हैं इस वक्त मैं मौजूद हूं संगम में। गंगा नदी बह रही है और ये शाम का अद्भुत नज़ारा आप देख पा रहे हैं और ये पवित्र नदी यहाँ से बह रही है। यहाँ पर दरअसल ये संगम का इलाका है जहाँ कहा जाता है कि गंगा, जमुना और सरस्वती का मिलन होता है। और इस वक्त तमाम यहाँ पे लोग भी हमारे साथ मौजूद हैं, सब अलग प्रकार के जायके का आनंद ले रहे हैं। हम उनसे बातचीत करेंगे और यहाँ का मिजाज जानने की कोशिश करेंगे। भैया क्या नाम है आपका?
अशोक कुमार हूँ।
अशोक जी, क्या करते हो आप?
यही चुरमुरा बेचते हैं।
चुरमुरा बेचते। दिखाइए भैया, दिखाइए इनका चुरमुरा दिखाइए। और कब से यहाँ पे आप बेच रहे हैं चुरमुरा?
तीन चार साल से।
अच्छा, तो कहाँ से हो अशोक आप?
गाजीपुर से।
गाजीपुर से हो। भैया ये बताओ, अभी बीच में कोरोना वोरोना लगा, तमाम चीज़ें हुई, तो धंधा तो चौपट हो गया रहा होगा।
हो गया था।
तो तब उस वक्त कहाँ थे कोरोना टाइम पे?
घर पे थे।
अच्छा, तो क्या सरकार की ओर से कुछ मदद वदद मिली थी कि नहीं मिली थी?
वही चावल मिला और का मिलेगा?
है, सिर्फ चावल बस मिला है, चावल के अलावा कुछ नहीं मिला है।
और का मिलेगा? कुछ नहीं।
बता रहे थे कोरोना टाइम पे जो गरीबी रेखा से जो नीचे के लोग हैं उनको सरकार की तरफ से पैसा भी उनके खाते में आया, कोई पैसा वैसा खाते में नहीं आया।
हाँ। कुछ नहीं आया। नहीं आया।
अच्छा, तो यह बताओ भैया कि का योगी सरकार के काम ठीक है कि नहीं?
जो है सब ठीक ही है।
अब यार जब पैसा नहीं आया कोरोना काल में तो फिर क्या ठीक है?
जब उनको ठीक है तो सबको ठीक है। जब जनता उनको चुन रही है ठीक ही के लिए तो ठीक ही है ना।
अच्छा अच्छा, ये महंगाई से फर्क पड़ रहा है कि नहीं?
ज़रूर पड़ रहा है।
उज्ज्वला योजना के तहत सिलेंडर मिला है कि नहीं?
मिला है।
तो मिला है तो क्या सिलेंडर भरा है इस समय कि नहीं?
भरा है।
भरा है सिलेंडर, तो सिलेंडर के भी तो दाम बढ़ गए।
हाँ। तो सिलेंडर के भी दाम बढ़ गया तो उसका जो योगी जी दिए थे कि इतना आफर है उसमें आफर कहाँ वो तो इधर से नहीं उधर से घुमा कर काट लेते हैं।
अच्छा, मतलब इधर से दे रहे हैं उधर से काट ले रहे हैं।
हाँ।
कहाँ से दिए कहाँ से काट लिए, अब ये बताओ।
वो सिलेंडर दिए छूट में या इधर सिलेंडर का महंगाई करके उधर से मेंटेन कर ले रहे हैं।
हाँ। दरअसल आम आदमी की ये परेशानी है।
और ये यहाँ पे आप देख रहे हैं संगम किनारे यहाँ पे चुरमुरे बेचते हैं। हम इनसे भी बातचीत करेंगे। कुछ युवा साथी हमारे थे, भैया आइए बात करिए। क्या नाम है आपका? चश्मा उश्मा लगा के एकदम टंच है, क्या नाम है आपका?
आ, मेरा नाम धनवंत सिंह है।
धनवंत जी, कहाँ से हैं आप?
हम डिस्ट्रिक्ट अलीगढ़ के पास पड़ता है, डिस्ट्रिक्ट एटा, वहाँ से हैं।
अच्छा, तो आज संगम स्नान के लिए आए थे।
हाँ, संगम स्नान के लिए आए थे।
अच्छा, क्या करते हो आप?
और मैं वैसे एक एस्पायरेंट्स हूँ और टीचिंग वगैरह की तैयारी कर रहा हूँ।
अच्छा अच्छा, ये बताइए, चूँकि आप टीचिंग की तैयारी कर रहे हैं तो अब आपसे और भी सवाल किए जा सकते हैं कि क्या है इस बार का आपको सियासी माहौल, मतलब क्या नज़र आ रहा है, क्या लग रहा है कि जनता का मिजाज क्या है?
बिल्कुल बिल्कुल।
चूँकि आप शिक्षक हैं, लोगों को कल जाके पढ़ाएंगे तो मिजाज तो पढ़ ही सकते हैं, तो बताइए क्या लग रहा है लोगों का मिजाज?
देखिए, मिली जुली प्रतिक्रियाएं मिलेंगी आप यहाँ पे निकलेंगे तो। और दूसरा ये है कि अभी आ, जब चुनाव जितना जितना पास आता जाता है, पॉलिटिकल पार्टियां एक एक दूसरे लुभावने वो देते हैं, एक तरीके से लॉलीपॉप पकड़ाते हैं कि आपको ये मिलेगा, आपको वो मिलेगा। लेकिन मेन चीज़ है स्टूडेंट के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है एम्प्लॉयमेंट। एम्प्लॉयमेंट होना बहुत ज़रूरी है।
हम्म हम्म
अभी कंटिन्यूसली इनकी, अगर मैं टीचर हूँ, जैसे टीचिंग की प्रिपरेशन कर रहा हूँ, तो मेन चीज़ है कि आप वैकेंसी है ना जो, वो वैकेंसी कंटिन्यूस बेस पे आनी चाहिए।
हम्म हम्म
अगर वो वैकेंसी रुकती है तो वहाँ पे एक जो एस्पायरेंट्स होते हैं उनका मो, मोरल डाउन हो जाता है और वो पढ़ाई लिखाई से संबंधित वो सब चीज़ें भटक जाते हैं युवा।
हम्म हम्म
और मेन चीज़ क्या है, आप मेन स्ट्रीम में भी युवाओं को जोड़ना चाहते हैं। जैसे जम्मू कश्मीर की बात करें, अगर पार्टी जम्मू कश्मीर की बात करें तो वहाँ मेन स्ट्रीम जो, यहाँ मेन स्ट्रीम में जुड़े हुए युवा हैं और ये भटकेंगे तो यहाँ ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी।
हाँ हाँ हम्म हम्म।
तो मेरा तो मतलब यही कहना है कि मेन चीज़ है कि आप रोज़गार पर ध्यान दें सरकार।
तो क्या आपको क्या लगता है मौजूदा सरकार का रोजगार पर फोकस नहीं है?
हाँ, फोकस था, अच्छा फोकस रहा है, अब तक रहा है। इन्होंने अड़सठ हज़ार पाँच सौ निकाली है, उनहत्तर हज़ार वैकेंसी निकाली है।
हम्म
यूपी में अड़तालीस हज़ार वैकेंसी निकाली है, उनचास हज़ार पाँच सौ वैकेंसी निकाली है। लेकिन ये सब चीज़ें बहुत सही कर रहे हैं ये लोग, मतलब इन सब चीज़ों में काफ़ी ठीक कर रहे हैं, लेकिन ये चीज़ अनवरत जारी जारी रहनी चाहिए।
हम्म जारी। यदि मैं पूछूं कि रोजगार की यदि बात की जाए और रोजगार के मसले पर आप योगी सरकार को 10 में कितने नंबर देंगे?
अभी दस में अगर आप ये बोलेंगे तो सात या आठ के तो ये भागी हैं खैर।
7-8 मतलब एक अच्छा मार्क्स होता है।
हाँ, होता है अच्छा, लेकिन अगर हम, मैं तो यही कहूँगा ना, टॉप करना चाहिए सरकार को। सरकार को टेन आउट ऑफ टेन चाहिए। तो सबसे मेन चीज़ क्या है कि साठ परसेंट देश की जो आबादी है वो युवा है।
अच्छा, आप युवा हैं, है ना, आप अभी तैयारी कर रहे हैं प्रतियोगी परीक्षाओं की, तो आपको क्या लगता है कि क्या सरकार से सबसे बड़े असुविधा और दिक्कत है जो फौरन युवाओं को, सरकार को उसका निराकरण करना चाहिए?
मेन चीज़ है जो भर्ती निकलती है, उस भर्ती होने के बाद, स्टार्ट होने के बाद में उस भर्ती का एग्ज़ाम होने में टाइम लगता है और एग्ज़ाम के बाद में उसका रिजल्ट आने में टाइम लगता है।
हम्म
ये टाइम प्रोसेस है, ये शॉर्ट होना चाहिए। हमारे पास ऐसा तो है नहीं है कि भर्ती विभाग नहीं है, आयोग में हमारे पास अध्यक्ष नहीं है या कोई लोग नहीं है, ऐसा तो है नहीं।
हाँ हम्म हाँ
युवा तो बहुत सारे हैं, यहाँ आप भर्ती कीजिए, वहाँ भर्ती का टाइम कम कीजिए। टाइम ऑफ पीरियड है जो भर्ती का, ये बहुत ज़्यादा लंबा खिंचा हुआ। अभी मैं मैं मेरा ही मान लीजिए तो मेरा उनचास हज़ार वैकेंसी में हो गया था पुलिस वाली में।
हम्म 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 आइए आइए, आप भी आ जाइए।
तो जिसमें उसमें क्या हुआ है, उनचास हज़ार वैकेंसी मेरा यूपी पुलिस में हो चुका है और मेरा अभी पंद्रह तारीख से मेरी ज्वाइनिंग भी है।
हाँ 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 हाँ
तो उसमें क्या है कि लगभग 2019 में पेपर हुआ था, अभी 2022 आ, आने वाला है, लगभग 20-22 दिनों बाद 2022 आ जाएगा।
हाँ हाँ,
तो तीन साल हो गए इस भर्ती को। अब टाइम डिले कितना हो रहा है, आप ये देखिए, तीन साल हो गए इस भर्ती को। तो इतना लंबा टाइम देंगे और आप बात करेंगे कि हम पाँच साल में इतना विकास करेंगे, तो आप भर्ती तो निकाल रहे हैं लेकिन आप टाइम पीरियड उसे कम नहीं कर रहे हैं, तो इससे असुविधा बहुत ज़्यादा होती है।
बिल्कुल ठीक बात है। और भी हमारे साथ लोग हैं, आपका क्या नाम है, आप बताइए।
मेरा नाम प्रवीण कुमार है।
प्रवीण कुमार, क्या करते हैं आप?
मैं जेई की तैयारी करता हूँ, जूनियर इंजीनियर।
जेई की तैयारी कर रहे हैं। आप भी इन्हीं के दोस्त हैं क्या, साथ में आए हुए?
हाँ, साथ में इलाहाबाद से ही कर रहा हूँ।
अच्छा, कहाँ से तैयारी करते हैं आप? क्या लग रहा है कि रोजगार के मुद्दे पर योगी सरकार और केंद्र सरकार का कामकाज कैसा है?
ये इंजीनियरों के मामले में तो फेल सरकार है योगी सरकार।
हाँ,
इससे अच्छी तो अखिलेश सरकार थी, तो उसने कम से कम पाँच साल में दस दस हज़ार रोजगार दिए, दस हज़ार इंजीनियरिंग भर्ती निकाली थी।
अच्छा, इधर इधर आइए भैया। हाँ हाँ हाँ,
इन्होंने क्या किया, अखिलेश सरकार एक दो हज़ार सोलह का पेपर है, आज तक नहीं करा पाई ये।
हम्म
उसके बाद इन्होंने दो हज़ार अठारह में निकाला था, उसका आज तक पेपर नहीं हुआ।
हम्म
कब अब आचार संहिता लगने वाली है पंद्रह तारीख को, तो उसके बाद पता नहीं कब पेपर होगा, कब सरकार बनेगी, कब अध्यक्ष बनेगा उसका।
हम्म
तो फिर एक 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 साल फिर लेट हो गया ये पूरा प्रोसेस उसका।
हम्म हम्म ना भैया, ये तो कितने नंबर देंगे दस में से योगी सरकार को रोजगार के नाम पे?
रोजगार के नाम पे तो दस में से चार पाँच, इससे ज़्यादा ना।
चार पांच नंबर बताइए आपके दोस्त ही।
कोई बात नहीं, ये वो तो एक उनका पर्सनल ओपिनियन है, ये सब चीज़ें अपनी वरी करेंगी। मैंने बोला है ना आपको, मिली जुली प्रतिक्रिया मिली।
हाँ, नहीं नहीं, बात मिली जुली प्रतिक्रिया की नहीं, लेकिन ये इन्होंने भी तथ्य बताए।
वो मेरे रूममेट है, वो मेरे रूममेट है और सबसे अच्छी बात क्या है कि उनकी अपनी एक ओपिनियन है, मैं उनको दबाव थोड़ी डाल रहा हूँ।
लेकिन समस्याएं तो एक रोजगार की समस्याएं तो सेम होंगी ना।
समस्याएं हैं, ऐसा ऐसा है, देखिए मैं मैं जॉब पा गया हूँ पहली चीज़, और वो जॉब नहीं पा पाए उन वो करीब पाँच साल से इंतज़ार कर रहे हैं इस चीज़ का, जेई की वैकेंसी का इंतज़ार कर रहे हैं और जिसमें वो प्रिपरेशन भी कर रहे हैं, दिन रात मेहनत करके पढ़ते हैं, तो उस चीज़ को लेकर थोड़ी दिक्कत है।
हाँ हाँ, तो मतलब हाँ हाँ, हम्म हम्म
हाँ ये मानूंगा मैं, और मैं वही तो बोल रहा हूँ, जो मेन चीज़ है वैकेंसी में डिले हो रहा है।
हम्म
ये जो वैकेंसी आ रही है जेई वगैरह की, वो एक तो नंबर ऑफ वैकेंसी बहुत कम रहती है और दूसरा क्या है कि वैकेंसी बहुत टाइम बाद आती है।
हाँ हाँ
और ये जो बता रहे हैं दो हज़ार सोलह की जो वैकेंसी है उस पर अभी तक एग्ज़ाम नहीं हुआ, काफ़ी दिनों से उसके लिए तैयारी कर रहे हैं।
हाँ हाँ, तो कब कब से तैयारी कर रहे हैं आप जेई के?
मैं 2015 से कर रहा हूँ। तो आप
तो कब मतलब अभी वैकेंसी 2015 से नहीं आई यहाँ जेई की?
ये क्या हुआ, अठारह में निकाली थी इन्होंने ये यूपी ट्रिपल एस सी के थ्रू।
हाँ हाँ हाँ
वो विभाग इतना धीमे काम करता है, उसने आज तक पेपर ही नहीं करा पाया, उसने आप ही नहीं करा पाया।
हाँ, अभी तक पेपर ही नहीं, और पाँच साल से आप लगातार तैयारी ही करते जा रहे हैं।
लगातार तैयारी कर रहे हैं। तो Akhilesh Yadav ने निकाली थी 2016 में, तो उसमें था आवास विकास था, सिंचाई विभाग था जेई का, तो आज तक उसका भी पेपर नहीं हुआ।
हाँ,
उन्नीस तारीख को डेट दे रखी है उन्होंने, उन्नीस दिसंबर।
हम्म हम्म
अब पता नहीं होगा नहीं होगा, पंद्रह तारीख से वो लग जाएगी आचार संहिता उसकी।
तो ये युवाओं की समस्या, खैर कोई बात नहीं, ऑल the best, आपका कहीं ना कहीं जरूर होगा। आपका क्या नाम है सर?
बाल गोविंद उपाध्याय,
ओह, बाल गोविंद जी, कहाँ से हैं आप?
मैं इलाहाबाद का ही हूँ।
अच्छा, इलाहाबाद से। तो बताइए इलाहाबाद में क्या विकास काम हो रहे हैं, नहीं हो रहे हैं?
बहुत हो रहा है।
कितना?
अब यहीं की सफाई के बारे में मैं देखता हूँ कि मैं जब चार पाँच साल पहले आता था तो इतना गंदगी इतना गंदगी रहती थी।
हाँ, हाँ,
आज तो गंगा का पानी बिल्कुल साफ दिखाई पड़ रहा है, आसपास में सफाई दिखाई पड़ रही है।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो विकास का पहला लक्षण तो यहीं पर दिखाई पड़ रहा है।
ठीक बात है।
और जहाँ तक गवर्नमेंट सर्विस की बात है, मेरा अपना पर्सनल मानना है कि जो नए युवा हैं इनको खुद रोज़गार क्रिएट करना चाहिए।
हम्म, हम्म, रोजगार क्रिएट, हाँ,
रीज़न क्या है कि सरकारी कंपनियां या जो भी संस्थान हैं वो लिमिटेड हैं।
हाँ, हाँ,
जितना पॉपुलेशन ग्रो कर रही है उतना वो ग्रो नहीं करेगा, कभी नहीं ग्रो करेगा।
हम्म।
तो जब तक आप खुद रोजगार,
नहीं तो रोजगार नहीं, रोजगार कैसे क्रिएट करें? देखिए, रोजगार क्रिएट करने के लिए एक धन राशि की आवश्यकता होती है। हो सकता है कोई इतना संपन्न ना हो, या तो फिर आपका इशारा ये है कि युवा पकौड़े बेचे। अब आपके पास है भैया, इधर आइए, इधर आइए, है रोजगार शुरू करने के लिए आपके पास है पैसे?
देखो मैं मैं ये बात
नहीं, पैसे नहीं है कोई।
तो बताइए, अब इनको आइडिया दीजिए आप कि ये क्या रोजगार करेंगे, बताइए।
देखो मैं इनको आइडिया नहीं दे सकता हूँ क्योंकि सब सब सबको
आप सरकार को आइडिया दे सकते
तो सरकार को आइडिया दे दीजिए।
हाँ सबको
सरकार को आइडिया दे सकते हैं।
हाँ, हाँ,
सबको अपनी मत है।
देखिए सुनिए एक मिनट, आप गवर्नमेंट बैंक में, एसबीआई बैंक में, किसी बैंक में आप जाते हैं, हम हम जाते हैं, कितनी असुविधा होती है वो हमको और आपको ही पता है।
हाँ, इधर आइए भैया। हाँ,
रेलवे स्टेशन पर रिजर्वेशन करवाने जाते हैं, वहाँ एक कैंडिडेट बैठा है एक स्टेशन पे, वो रिजर्वेशन कर रहा है। या युवाओं की कमी है क्या, जॉब्स की कमी है? जॉब निकालना ही नहीं चाह रहे ना, जॉब निकालना नहीं है, वैकेंसी बनाना नहीं चाह रहे।
हाँ, अब, अब आप ये बताइए,
अब आप ये समझिए, SBI bank, SBI bank world में सबसे ज़्यादा बड़ा बैंक है, जिसकी सबसे ज़्यादा शाखाएं हैं, ब्रांचेस में सबसे बड़ा है, लेकिन उनके पास इतना स्टाफ नहीं है कि आने वाली पॉपुलेशन सभी को आप कनेक्ट तो करना चाह रहे हैं, जीरो बैलेंस से कनेक्ट करना चाह रहे हैं, प्रधानमंत्री की सारी योजनाएं उसके द्वारा कनेक्ट करना देना चाह रहे हैं, सब्सिडी उसी में देना चाह रहे हैं, लेकिन मेन चीज़ क्या है, वहाँ आपके अगर जब कैंडिडेट ही नहीं होंगे, आपको जब वहाँ पर कोई सुविधाएं देने वाला ही नहीं होगा, तो वहाँ बैंकों का मतलब क्या है?
लिमिटेड
बताइए सर, रोजगार क्रिएट करने वाली बात बताइए सबसे पहले।
तो मैं तो मैं तो अब ये बात बताऊंगा कि आज के पाँच साल पहले या चलो 2014 के पहले जितनी भी सुविधाएं थी ना, उनमें इजाफा हुआ है, मैं ये देखना चाहता हूँ और मुझे दिखता है।
आप भी भैया। हाँ, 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 हाँ,
इवन आप 2014 से जब से मोदी जी आए हैं तब से लेकर के आज 2021 है, इवन कोरोना का भी इतना भयंकर केस आया, आप जानते हो, सारी दुनिया की इकोनॉमी तबाह हो गई, तो इंडिया भी कैसे बचेगा?
हाँ, हाँ, हम्म, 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 हाँ, हाँ, हम्म,
तो समस्या तो आनी ही है। लेकिन फिर भी अगर मैं उसके पहले जो इंफ्रास्ट्रक्चर में ग्रोथ देख रहा था कि उसके पहले आप सात आठ साल ले लो और उसके बाद के सात आठ साल ले लो, तो अब आप कंपेयर करो कि इंफ्रा में कितना डेवलपमेंट हुआ है, इंफ्रास्ट्रक्चर में कितना चेंज हुआ है, चाहे प्रयागराज का ही बात हो, चाहे ऑल इंडिया में कहीं पर भी देख लो, इंफ्रा में बहुत अच्छा काम हुआ है।
हम्म, हम्म, हाँ, हम्म, हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा, और रो, रोजगार के मुद्दे पे?
ये तो मैं सीधी सी बात नंबर वन दूंगा। जब इंफ्रास्ट्रक्चर बनता है तो रोजगार बनता ही है। आज का किसान जब हाईवे बनता है तो अपनी सब्जी ले जाकर शहरों में बेच सकता है।
हाँ। हाँ।
उनको ये ज़रूरत नहीं कि सब्जी रख के टमाटर सड़ जाए और कहीं जा न पाएँ। तो ये सब आसान तो होता ही है, तो किसानों को भी मिल रहा है।
हम्म। हम्म।
और जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए काम करते हैं आदमी, वो भी तो मेनली आदमी ही काम करते हैं, तो रोजगार तो उनको मिलता ही है।
हम्म।
अब ये बात है कि जो पढ़े लिखे युवा हैं उनके लिए तो मैं विशेषकर यही कहूँगा कि सरकारी सर्विस की आशा थोड़ा कम करके खुद अपने दम पर खड़े होने की कोशिश करें।
हाँ। हाँ। नहीं तो इनको आप समझाइए, इन भाई साहब कैमरा दिखाइए कि क्या रोजगार करें, आप इनको बताइए, ये पाँच साल से तैयारी कर रहे हैं।
देखो, पहले तो मैं इनसे पूछूंगा,
हैं?
गवर्नमेंट का तो ऐसा है इनका कि अभी अभी इतने ये यूपी ब्रिज कॉरपोरेशन होता है जो पुल बनाता है, उसमें बत्तीस सौ जे ई लगभग होंगे यूपी में।
हाँ। हाँ।
इन्होंने कम से कम पाँच छः साल से कोई भर्ती नहीं कराई उसमें, उस पूरे विभाग को पीडब्ल्यू देख रहा है, तो कम से कम एक एक जेई पाँच पाँच जगह देख रहा है, तो कम से कम पाँच जेई नियुक्ति हो जाएगी तो पांच परिवार कम से कम मजबूत होंगे।
हाँ। सही बात है।
तो गवर्नमेंट वैकेंसी नहीं निकलना चाह रही।
अब मैं ये कह रहा हूँ कि अगर एक जेई से कई सारे काम करा लिए जाते हैं तो इससे इफेक्टिवनेस बढ़ता है कि नहीं बढ़ता है?
हाँ। हाँ। अच्छा।
अल्टीमेटली इंजीनियर जो होता है, मैं खुद इंजीनियर हूँ, तो इंजीनियर का काम ही है कि इफिशियंसी को इंक्रीज करना, मतलब कि इनपुट कम और आउटपुट
हाँ। हाँ। अच्छा।
ये अब आप ये सम, समझ रहे हैं, ये आप
ज़्यादा।
हाँ।
चीज़ बता रहे हैं, ये सब चीज़ ठीक हो सकती है, लेकिन आप एक उस व्यक्ति से पूछिए जो अनएम्प्लॉयड है और जो उसके लिए प्रिपेयर कर रहा है, वो जो पैसा खर्च कर रहा है वो, और जो पढ़, आप समझिए बात को।
कुल मिला के इनके कहने का मतलब है ना, जिसका पेट भरा होता है ना वो भूख की कीमत नहीं जानता।
हाँ,
ए, एक मिनट, मैं कहना चाहता हूँ कि मैं भी कभी प्रयागराज में था, मैं भी बेरोजगार था।
हाँ। हाँ।
ऐसी बात नहीं है कि पैदाइशी रोजगार लेके पैदा हुआ हूँ।
हाँ।
मैंने भी यहाँ पर इंजीनियरिंग की तैयारी किया था, उसके बाद भी कंपटीशन दिए थे। ठीक है, धीरे धीरे रास्ता बन जाता है और सर्विस भी मिल जाती है, रोजगार भी मिल जाता है, तो थोड़ा धैर्य धारण करना चाहिए इनको।
सात साल से, करीब पाँच या छः साल से धैर्य धारण किए हुए हैं।
हाँ,
नहीं, इनसे तो अच्छी इन
तो थोड़ा योग्यता बढ़ाएं, कंपटीशन है, योग्यता बढ़ाएं अपनी, कंपटिटिवनेस बढ़ाना पड़ेगा।
हाँ, क्या करें तो भाई, जब परीक्षा ही, जब वैकेंसी नहीं निकलेगी तो योग्यता लेके क्या करेगा?
वैकेंसी नहीं आई, यूपी ट्रिपल एस सी में वैकेंसी नहीं है, किसी चीज़ में वैकेंसी
अगर अगर योग्यता है तो प्राइवेट सेक्टर बहुत सारे जॉब ऑफर करता है, कहीं चले जाओ, इसमें क्या प्रॉब्लम है?
हाँ। हाँ।
योग्यता ही है, कोई समस्या ही नहीं है।
हाँ। हाँ।
समस्या तो यह है कि योग्यता ही नहीं है, सीधी बात यह है।
हाँ, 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 बोलिए,
एक मिनट एक मिनट एक मिनट। अगर योग्यता नहीं है तो पिछले पाँच साल से वैसे ही डटे नहीं है। मेन मेन चीज़ क्या है, दूसरी चीज़ क्या है, आप ये जो बोल रहे हैं ना गवर्नमेंट प्राइवेट सेक्टर में जाके जॉब, दस हज़ार रुपये की जॉब लगती है जिसमें लेवलहुड भी नहीं चलता है। आपका कहने का मतलब ये है, आपको जो एक लाख रुपए महीने मिल रहे हैं ना जेई के लिए, अगर आपको दस हज़ार मिलेंगे ना तो आप आपको पता चलेगा वो दस हज़ार की वैल्यू क्या होती है।
बताइए।
को, कोई रास्ता नहीं है, कोई भी गवर्नमेंट आए इतने जॉब क्रिएट नहीं कर सकते जितने हमारे युवा हैं। अल्टीमेटली एक ही रास्ता है, एक ही रास्ता है कि इनको खुद अपने पैर पर खड़ा होना पड़ेगा, रोजगार क्रिएट करना पड़ेगा।
आइए आगे। नहीं सर, सवाल यही है कि सवाल कैसे अपने पैर में खड़े हो, कैसे रोजगार के, रोजगार के लिए एक पूंजी तो चाहिए ना, तो पूंजी कैसे मिलेगी?
हाँ, बहुत ज़्यादा पूंजी की ज़रूरत नहीं होती है।
बताइए, आप तीन ऐसे
हाँ,
तीन ऐसे रोजगार
रोजगार बताइए जिनमें पूंजी की जरूरत नहीं है, ये सामने खड़े हैं।
पहला रोजगार, मैं, आपका गांव कहाँ है भाई, कहाँ के हो?
हाँ, बताइए।
हाँ?
डिस्ट्रिक्ट आपको पकौड़े बेचने की ज़रूरत नहीं है।
हाँ।
मैं कह रहा हूँ कि दो तीन हज़ार रुपया तो आप पर मंथ यहाँ किराए पर खर्च करते ही होगे। आप मशरूम की खेती करो और यहीं की मंडी में आके बेचो और देखो फ़ायदा हो जाएगा। खेती ज़रूरत नहीं है इसके लिए, इसकी खेती ज़रूरत ही नहीं है।
हाँ। नहीं, ये मशरूम कहाँ होता है?
मशरूम खेत में नहीं उगता भैया,
नहीं तो कहाँ उगता है बताइए। नहीं
कोई यहीं पर जिस कमरे में हैं इसे बगल एक और कमरा ले लें, उसी कमरे में पाल लें, मशरूम रेडी कर लें। हाँ, ये कमरे में होता है।
कैसे कैसे होता है बताइए।
मशरूम खेती तो कमरे में होती है, इसमें क्या है।
नहीं तो बताइए, मुझे नहीं पता कमरे में मशरूम की खेती होती है।
भूस देखो, इस समय धान पैदा हो चुका है, उसका पुआल ले आएँ, पुआल को काट काट करके टुकड़े टुकड़े करना होता है और उसके सीड ला लाएँ और भिगो करके रखें, फिर बाद में गट्ठर बना करके रूम में रखें तो हो जाएगा।
हाँ। हाँ। हाँ।
प्रशिक्षण होता है एक बाकायदा, एक प्रशिक्षण होता है इस चीज़ का, एक प्रशिक्षण होता है, ठीक है।
कई लोगों ने किया है।
और वो बाकायदा प्रशिक्षण, ये सब चीज़ दे कौन रहा है? सरकार को देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए?
सही बात है, सही बात है।
अच्छा, पढ़ाई की बात है, बीएससी करवाए जा रहे हैं, बीटीसी करवाए जा रहे हैं, बीएड करवाए जा रहे हैं, क्यों करवाए जा रहे हैं ये? इन चीज़ों को बंद करना चाहिए ना, ये टेक्निकल एजुकेशन चलानी चाहिए, तब सरकार कहाँ चली जाती है?
बताइए, जवाब दीजिए।
जब मैं बचपन में था, मैं देख लिया था कि कितनी बड़ी बेरोजगारी होती है, इसीलिए मैं बीए बीएससी पढ़ा ही नहीं, मैं देखा तक नहीं कि I don't want to do it.
हाँ।
सीधी बात है, मुझे सिर्फ और सिर्फ इंजीनियरिंग ही करना था, इसीलिए मैंने वही किया, टेक्निकल एजुकेशन लिया। बाद में ठीक है, लाइफ मिल गई।
चलिए, हाँ बताइए कुछ क्या
क्यों
टेक्निकल टे, अंकल जी बोल रहे हैं टेक्निकल एजुकेशन बहुत सही रहती है। टेक्निकल एजुकेशन उन्होंने किया और बीए बीएससी मैंने किया है ना। मुझे बीए बीएससी से जॉब मिली ना इन्हें टेक्निकल एजुकेशन से जॉब मिली।
है? कहाँ है भैया, इधर आइए। अच्छा, तो
चुनावी चर्चा है, इसमें बेइज्जती की बात ही कुछ नहीं है।
आपका क्या नाम भैया? इधर आइए, इधर आइए।
मेरा नाम श्रीकांत है।
तो अंकल ने जो आपको बिजनेस बताया ठीक लगा कि नहीं लगा?
नहीं, ये तो नाली से वही जो है ना गैस निकालने वाली बात हो गई ना।
पकौड़ा वाला ही बिजनेस है।
है
नाली से गैस बनाई वही वाला सिस्टम में बता रहे हैं।
बताइए।
सोने से आलू से सोना निकाल,
है?
हाँ, आलू से सोना बताइए।
रूम में मशरूम खेती हो रही है,
हाँ।
अरे तो उसके लिए भी बेसिक जरूरत होगी ना कुछ न कुछ चीज़ें की, तो कहाँ से आएंगी ये बताइए।
हो रही है। आप गूगल सर्च करो, मिल जाएगा।
नहीं तो तीन
एक
फिर गूगल
हजार
चीज पता है, गूगल गूगल
गूगल का डाटा भी इतना महंगा हो जा रहा है धीरे धीरे कि अब डाटा की महंगाई इतनी वो भी नहीं हो पाएगा, वो
हाँ
ये कहो, ये कहो कि अब आप इतना डाटा सस्ता है, नहीं तो आ, ये मुकेश अंबानी जब जियो लाए थे उसके पहले 200 एमबी या 200 जीबी, 200 एमबी मिलता था एक महीना के लिए या 28 दिन के लिए।
कहाँ जाएगा।
अब तो अनलिमिटेड देते हैं उतने पैसे में ही।
दो सौ एम बी नहीं, वन जी मिलता था, हंड्रेड में वो तब भी हम करवाते
हाँ, तो वन जीबी का था।
साढ़े चार लाख बोलते हैं गवर्नमेंट जॉब दे दी, योगी सरकार बोलती है।
हाँ
इन्होंने क्या किया था कुछ कुछ समय पहले पौने एक लाख सत्तर हज़ार के करीब शिक्षा मित्र बाहर कर दिए इन्होंने।
हाँ।
तो तो वो स, वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय निकाल दिए, वो भी पद वो भी पद को नहीं भर पाए ये लोग अब तक।
वो भी पद तो नहीं भर पाया आज तक, उसमें भी जो उनहत्तर वाला मैटर अभी चल ही रहा।
तो रोजगार के मुद्दे पर योगी सरकार को आप कितने नंबर देंगे?
हम तो यार भाई साहब नंबर ही नहीं देंगे इनको।
नंबर ही नहीं देंगे। आप बताइए, आप कितने देंगे?
मुझे सिर्फ ये कहना है, नंबर भी दूंगा बिना कंपेयर किए हुए कि पाँच साल ये, पाँच साल उसके पहले और पाँच साल उसके पहले, कभी कांग्रेस भी रही होगी, तो तीन स्लॉट में कंपेयर कर लो, उसके बाद नंबर दे दो।
नहीं, नंबर दीजिए, नंबर। हाँ, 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 हम्म,
अभी हम बताएं, इनके कहने
हम्म,
आप ये बात सही कह रहे हैं।
का मतलब हमारी बात बताइए, 2014 के पहले इंडिया में कुछ नहीं था, 2014 के बाद ही सब कुछ हो गया, उसके पहले यहाँ कुछ नहीं था,
हाँ,
नहीं, आप कह रहे हैं कि सभी चीज नहीं, नहीं,
अफ्रीका था ये मान के चलिए। हाँ अफ्रीका में थे हम लोग, और 2014 के बाद सीधे आ गए अमेरिका में।
अफ्रीका था, बताइए, बोल। दो हजार, हाँ, दो हजार चौदह के पहले अफ्रीका था और 2014 के बाद अमेरिका हो गया।
नहीं, मैं ये नहीं कहना चाहता हूँ।
हाँ,
2014 पर सब कलेक्टर थे और उसके बाद सब बेरोजगार हो गए, बात ये भी है।
इधर, हाँ, इधर आइए,
अभी दो दो हज़ार चौदह से पहले कांग्रेस की गवर्नमेंट थी तो सी जी एल में चौदह चौदह हज़ार वैकेंसी आती थी, और जैसे ही बीजेपी आई छः वैकेंसी सी जी एल में अब छः हज़ार वैकेंसी आ रही हैं।
अरे सच्ची में देखिए, पहले वैकेंसी आती थी, ऐसा नहीं है।
तो हमें लगा था मो, योगी मोदी जी आ जाएंगे तो चौदह हज़ार की अट्ठाईस हज़ार हो जाएंगी, दूनी हो जाएंगी। इन्होंने तो कम और कर दी पहले से।
वादा तो उन्होंने बहुत बड़ा किया था कि कितने करोड़ जॉब आएंगे और आए भी।
हैं?
एक्चुअल में अब देखो इनको नहीं दिखाई पड़ रहा है, दूसरी बात है, बट इतनी सारी रोड बन रही हैं, उनको काम करने के लिए तो, तो
अरे ये तो सफर कर रहे हैं, ये तो तैयारी कर रहे हैं, इन्हें क्यों नहीं दिखेगा?
अब इनको ना ये बहुत ऊंची जॉब चाहिए, इनको इनको बहुत ऊंची जॉब चाहिए।
हैं?
हाँ
कहाँ वो चीज आप मांग रहे हैं, क्लियर करना, उसका एग्जाम करवाए ना।
अच्छे दिन का यही होता है इंजीनियरिंग लाइन का सबसे नीचे होता है।
हाँ,
अब ये देखो 2016 का पेपर है अखिलेश सरकार का, अभी तक इन्होंने पेपर नहीं कराया।
पाँच साल तो यूपी ट्रिपल एस सी सो रहा है, अभी तक पेट का एग्जाम करवाया, एक साल की वैलिडिटी है, वो भी खत्म होने वाली है। नेपाल की वैकेंसी इनकी पाँच साल से आ रही है।
बताइए सर, बताइए सर, बताइए, जवाब दीजिए रोजगार के मुद्दे पे।
हाँ,
3000 में आपने रोजगार शुरू करवाया।
मैं कोई बीजेपी का प्रवक्ता नहीं हूँ।
ये, ये,
नहीं सही बात, आपकी
नहीं।
है, है,
बिल्कुल बात सही है।
हटाइए मत, पहले पूरी बात बोलने दीजिए ना।
है, है, हाँ,
मैं कोई बीजेपी का प्रवक्ता नहीं हूँ,
एक सपोर्टर हैं।
सपोर्टर सिर्फ इसलिए हूँ कि देश के लिए उन्होंने किया है। मैं कई सारे मुद्दे ऐसे गिना सकता हूँ जो हिंदुस्तान के लिए बहुत अच्छे हुए हैं। पहली बात, जब मोदी जी आए थे, सेल्फ अटेस्टेड का काम चलाया उन्होंने।
हाँ,
नहीं होता क्या था कि कोई भी जॉब के लिए आप अप्लाई कर रहे हो, पहले किसी के पास जाके अटेस्ट कराओ, बच्चे का एडमिशन स्कूल में कराना है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, फिर भी जाके अटेस्ट कराओ, पैसा देना पड़े। इतना भ्रष्टाचार इस मुद्दे पर था। आज सब सेल्फ अटेस्ट करके दे दो, काम खत्म।
भ्रष्टाचार का स्वरूप बदला है, ये हम बताएं आपको, भ्रष्टाचार का स्वरूप बदला है।
इसके इसके बाद
भ्रष्टाचार आज भी है, पहले से ज़्यादा है। हम बता रहे हैं, हम ग्रामीण परिवेश से हैं, ठीक है। आज भी जैसे ऑनलाइन व्यवस्था बता रहे हैं सब कुछ, ठीक है। जाके आप किसी भी ग्रामीण पर भी एक ग्राम सभा को उठा कर देख लीजिए, प्रधानी के स्तर पे कितना भ्रष्टाचार है, पर बीडीओ से बीडीओ जो कितना एक प्रधान से ऐठ रहा है, कैसे कमीशन ले रहा है, ये सबको पता है। और ऑनलाइन पैसा कैसे मनरेगा वाला कैसे मंगाया जा रहा है, प्रधान कैसे ले रहे हैं, वो सब कहाँ गया? कहने के लिए ऑनलाइन व्यवस्था है, सब भ्रष्टाचार खत्म हो गया है।
ठीक है, ठीक है।
बहुत अच्छा बात कहा इन्होंने, मैं पूरी तरह से सहमत हूँ कि basically we are corrupt people, basically we are corrupt people, क्योंकि ये जो हमारे प्रधान बनते हैं या कोई और जो चोरी करने वाले नेता लोग बनते हैं या ईमानदार भी बनते हैं, सब हमसे से ही तो जा, जा रहे हैं ना। अगर प्रधान बेईमानी कर रहा है तो वो हमारा ही तो आदमी, हमने चुना है उसको। किसने चुना है प्रधान, किसने बनाया? हमने बनाया, तो हमने करप्ट आदमी को ही प्रधान बना, बनाया है, तो उसकी गलती हमारी भी है।
नहीं, वो प्रधान तो बना ठीक है, लेकिन जो अधिकारियों द्वारा कमीशन लिया जा रहा है वो क्यों लिया जा रहा है बताइए।
हाँ, वो अधिकारी भी हम हम में से ही गए हैं तैयारी करके, जैसे आए तैयारी करने के लिए।
नहीं नहीं, वो तो सिस्टम है, वो तो सरकार को सही करना चाहिए ना।
भाई देखो, अधिकारी जो बने हैं, अधिकारी कौन बने हैं? जो कमीशन ने तैयारी की है, खूब झेले हैं, वो बन गए तो बेईमानी कर रहे हैं, तो हमें से ही तो हैं सब।
ठीक है, तो कुल मिला के बात इतनी है, ये अब बहस इस नतीजे पर पहुंच चुकी है कि न इसका कोई और मिलने वाला है न छोर मिलने वाला है।
कौन कह रहा है ईमानदार बहुत ज़्यादा?
लिहाजा हम यहीं पे समाप्त करते हैं और The Fact India की चुनावी यात्रा लगातार जारी रहेगी। लोगों की राय लगातार हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। कैमरा पर्सन समर के साथ मैं Rupesh Mishra, the fact India, Prayagraj.